में डॉक्टर दीपड़ा आगे आज डिसकस कर रही हूँ मोस्ट इंपोर्टिंट स्टेट का काउंस्लिंग शेडूर लास्ट फ्यू डेस से नंबर ओफ ताइम, नंबर ओफ कमेंट स्टुडिंट्स ने किये मुझसे इसे रिलेटेड कि मैं यूपी में आयुश की काउंस्लिंग कब स्टार्ट होने वाली है सो फाइनली शेडूल रिलीस हो गया है यूपी में आयुश काउंस्लिंग का BAMS, BHMS and BUMS कोर्सेस के लिए साइट जो लास्ट एर थी काउंसलिंग की वो इससाल नहीं है साइट में थोड़ा लिटल बिट चेंज हुआ है तो वो भी आपको मैं क्लियर बता दूँगी कि किस साइट पे जाकर आपको काउंसलिंग की प्रोसीजर्स को फॉलो करना है हाला कि अभी वो साइट अंडर कंस्ट्रुक्शन शो हो रहा है तो एरर्स अपेर हो रहे हैं बट जैसा की काउंसलिंग आपकी 5th of January से 1st round काउंसलिंग ही आज मैं डिसकस करूंगी क्योंकि जो 2nd round की काउंसलिंग है वो 25th January से स्टार्ट होने वाली है तो काफ़ी time gap है तो that's why अभी जो प्रेजेंट में अपने लिए important है 4th round काउंसलिंग का शड्यूल वही आज हूं डिसकस करेंगे दूसरा चैनल पर अगर आप new है तो for new updates, new notifications चैनल के साथ connect रहे है and for that kindly subscribe my channel, like my videos, share my videos and also press the notification bell अब हम डिसकस करना start करते हैं कि UP में क्या अपना schedule है secondly सभी state wise counselling में मैं time to time सभी students को कह रही हूं कि थोड़ा ध्यान दीजे counselling की procedure पे state wise counselling का procedure little bit different है दूसरा यह जो schedule release हुआ है यह state के साथ साथ 15% पोटा के लिए भी है तो यहाँ पर हम देखे हैं counselling में आप देखते हैं site note कर लिजेगा आप सभी students www.ugcounselling.iup.in पर है इस site पे ही counselling की पूरी processes complete होगी UP में भी counselling की procedure sorry counselling की procedure online mode में ही होने वाली है counselling first counselling यहाँ पर याद रहती हैं लेके online registration जो notification है वो पूरा हिंदी में उसको मैंने English में translate किया हुआ है online registration और choice feeling का जो process आपका होगा वो 5th January 2021 से start होके 12th January 2021 तक होगा इसके पाद merit list published की जाएगी और merit list के साथ साथ जो counselling letter बच्चों को मिलेगा उसको download करने का date है आपका 14th January 2021 बहुत ध्यान रखेगा जो भी student UP में participate करेंगे download date for the downloading of counseling later 24th January ही है तो थोड़ा आप यहां पे ध्यान रखे इसके बाद है आपका document verification का तो जिन students को online seats अलोकेट हो जाएगे और counseling letter अलोट होगा वो students यहां पे document verification करेंगे document verification के लिए time आपको provide है 18th January 2021 से 23rd या 23th January 2021 तक है फिर इसके बाद है आपका list of admitted students जिन students ने document verification कर लिया है और फिर जो students admission लेंगे तो संस्थागत वहां पे clear ने लिखा है कि संस्था के अनुरूप यहां पर जिन students ने admission ले लिया होगा उन students की यहां पे admission list release की जाएगी और वो list आपकी release होगी 25th January 2021 और इसी देट से आपकी फिर second round counseling का schedule भी start होगा वह उसी समय डिसकस करेंगे क्योंकि students generally फिर आप skip कर देते हैं second round counseling को after that यहां पे हम seat up gradation के लिए यहां पे तो देखें नॉर्मली हम देख रहे हैं कि अप्ग्रेडेशन का जो double a triple c की site पे हम counseling चल रहे हैं उसमें अप्ग्रेडेशन हम देखते हैं कि second round में बच्चा जब participate कर रहा है तब अप्ग्रेडेशन कर रहा है यहां पे force counseling पे ही अप्ग्रेडेशन है तो seat अप्ग्रेडेशन जिन्भी students को college a lot हो गए है बटो किसी another college में admission लेना चाह रहे हैं तो अप्ग्रेडेशन के लिए यहां पे separate date provide की गई है वो है आपका 27th January 2021 and then after मान लीजे आपने अप्ग्रेडेशन के लिए apply किया है यहां पे और आपको अप्ग्रेड हो जाता है आपका college तो फिर उस upgrade college में admission date to take admission in upgraded college मतलब किसी students को upgrade हो चुका होगा अगर college उनका तो उस upgrade college में admission लेने की date यहां पे 29th one skip हो गया है sorry so 29th January 2021 आप याद रखेगा 29th January 2021 जो होगा वो आपका date होगा तो यह आपे first counseling का schedule है counseling की choice filling का और online registration की date अभी सबसे पहले आपको याद रखनी है वो start हो रहा है अपना 5th January से 12th January तक आपका choice filling का और online registration का है काफी दिनों से आप सभी students यूपी के लिए बहुत जादा wait कर रहे थे काफी लेट भी हो गया है क्योंकि another states में second round counseling का nearly complete होने पे results आ चुके हैं और इसी के साथ साथ एक double a triple c की site पे important notice release कर दिया गया है वो भी हम अपने next video में discuss करेंगे तो channel के साथ आप connect रहेगा वीडियो को like करें मुझे भी positivity मिलती है कि जितना भी efforts में आपके लिए बना रही कर रही हूं तो at least आपको 10% उसके benefits time to time मिल रहे हैं help आपको अगर किसी another ways में हमारे community required है तो आप कह सकते है videos आपको helpful हो रहे हैं यह नहीं हो रहे हैं kindly यह भी comment करें and up to next session all of you stay motivated and stay blessed